हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। चलिए एक नए टॉपिक लेकर आए हैं आपके बीच, Koilonychia. Koilonychia क्या है? ये एक नेल का डिफॉर्मिटी है, नाखून का डिफॉर्मिटी। नाखून इसमें स्पून शिफ्ट का हो जाता है, बीच में धंसा हुआ, ऊपर दोनों साइड उभरा हुआ रहता है, इसी को बोलते हैं Koilonychia. ये होने का कारण क्या होता है? होने का कारण जैसे जनरली तो हम लोग देखते हैं कि इसका आइडियोपैथिक इसमें भी होता है कि अननोन काउज रहता है, लेकिन कुछ ऐसे साइड से हम लोग कारण देखते हैं कि जिस वजह से कारण हो सकता है Koilonychia होगा। उसमें है क्या, फर्स्ट में आपको या तो कंजेनाइटल हो सकता है या तो एक्वायर्ड हो सकता है। यदि एक्वायर्ड में देखेंगे तो chronic iron deficiency anaemia, malnutritious हो रहा है पेशेंट, बीपी हाई हो रहा है, ट्रोमेटिक कंडीशन आ रहा है, इस कंडीशन से भी हो सकता है। यदि हाइपो एंड हाइपर यानी इंडोक्राइन ग्लैंड इसका डिस्टर्ब रहा, हाइपोथायरॉयडिज्म एंड हाइपरथायरॉयडिज्म भी एक कारण है ये कंडीशन आने का। सबसे पहली बात है कि इसमें आपको सोरियासिस भी हो सकता है, सोरियासिस भी एक कारण है ये सब होने का। इसमें जनरली आपको मेंटेन कैसे करना है, अब चलिए हम लोग मेंटेन इसको कैसे करना है। तो मेंटेन करने के लिए पहले तो आपको तो डाइट सुधार लाना पड़ेगा, जिसमें रिच डाइट हो, प्रोटीनियस डाइट हो, जिसमें आयरन की मात्रा ज़्यादा हो, उस तरह का डाइट आपको मेंटेन करना है। <clears throat> मूंग हो गया, केला हो गया, पनीर हो गया, ये सब चीज़ कुछ खाने पीने को लेकर के, रेड मीट हो गया, एग हो गया, ये सब चीज़ थोड़ा सा मेंटेन करना पड़ेगा। चीकू हो गया, कीवी हो गया, चुकंदर हो गया, ये सब चीज़ मेंटेन करने से आपको धीरे धीरे रिकवर कर लेगा। लेकिन इसके बावजूद भी यदि दिक्कत रह गया तो कुछ ऐसी दवाई भी हम लोग देते हैं जो कि बहुत जल्दी इससे मेंटेन हो जाता है। तो इसमें हम लोग कुछ मेंटेन देख लिए और अब चलते हैं कि होम्योपैथिक गाइडलाइन। ये एक तरह के डिफॉर्मिटी हो गया, नेल में, नेल उसका थिन हो गया है, फ्लैट हो गया है, स्पून शेप हो गया है, तो क्या होम्योपैथिक गाइडलाइन है जो इस चीज़ को धीरे धीरे मेंटेन कर लेगा। तो इसमें हम लोग देते हैं Graphitis 200 पावर में, बहुत ही अच्छा रोल पैदा करता है Graphitis 200। इसके बाद नेक्स्ट दवाई हम लोग चलाते हैं Acid flour 200 और तीसरी दवाई हम लोग चलाते हैं यदि उसका नाखून ब्रिटल टाइप का हो गया, थिक हो गया है, इस कंडीशन के लिए हम लोग Antim crude सोचते हैं 200 पावर में। और इस तरह के पेशेंट को प्रिवेंशन की प्रिकॉशन क्या लेना है, बचाव के लिए क्या लेना है, बचाव के लिए आपको लेना क्या है, ग्लिसरीन मतलब मॉइस्चर क्रीम लगाना है, प्रॉपर उस नाखून को हाइजीन मेंटेन करना है, गंदगी से बच के रखना है, कीचड़ उचड़ से, और आपको ग्लव्स लगा के रखना है, इसमें नाखून में ग्लव्स लगा के रखना है और प्रॉपर रूप से उसको साफ सफाई रखना है। ये सब चीज़ मेंटेन करने से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसी तरह का नए जानकारी लेने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।